हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. So guys, आज की वीडियो में हम सीखेंगे ये परफेक्ट लच्छेदार पटियाला शलवार की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, video को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें और कहीं भी स्किप ना करें। तो इस तरह की लच्छेदार पटियाला शलवार बनाने के लिए कुछ टिप्स और ट्रिक्स होते हैं जो कि आगे हम वीडियो में शेयर करेंगे। तो आप एक एक चीज़ अच्छे से समझ कर देखें, कहीं भी वीडियो को स्किप ना करें, ताकि आपकी शलवार पीछे से इस तरह से परफेक्ट राउंड सर्कल में आए और आगे की तरफ से इस तरह से स्ट्रेट रहे, तभी पटियाला शलवार अच्छी लगती है। और अगर आगे से लटक जाए और पीछे की जो सर्कल है वो आगे की तरफ घूमे तो शलवार बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो यहाँ पर मैंने तीन मीटर साटन फैब्रिक लिया है जिसका अरज़ बयालीस इंच है। तो बहुत ही कम अरज़ वाला फैब्रिक मैंने लिया है। इसके बाद मेरी शलवार का मेजरमेंट कुछ इस तरह से रहेगा। सो आपकी शलवार का मेजरमेंट कुछ भी हो सकता है, मुझसे कम या ज़्यादा, बट फार्मूला आपको यही फॉलो करना होगा। अब सबसे पहले हम पाँचे कट करेंगे। तो सभी साइज़ में हम ऊपर की तरफ पाँच इंच निकालेंगे और नीचे शलवार की रेडी लेंथ में एक इंच प्लस करके मार्क करेंगे। मुझे शलवार की लेंथ छत्तीस इंच तैयार चाहिए तो मैं यहाँ पर सैंतीस इंच पर मार्क करूँगी। इस तरह से हमने पाँचों की लंबाई मार्क की है, ये देख सकते हैं आप, ये सैंतीस इंच पर मैंने मार्क कर लिया है। इसके बाद हमारे पाँचे की जो लेंथ है वो बत्तीस इंच आई है, तो आपकी लेंथ के हिसाब से ये कुछ भी आ सकता है। इसके बाद इस मार्क को हमने सीधा कर लेना है। ये हमारी बत्तीस इंच की लंबाई पर कपड़ा कट हो गया है। तो कपड़े को मैंने अरज में फोल्ड किया था। इसके बाद हम इसको इस तरह से फोर फोल्ड करेंगे। किनारे निकालने के बाद मैंने इसको छः इंच रखा है। तो पाँचे की जो चौड़ाई है मैं छः इंच पर फिटिंग लगाऊंगी, तो बस छः इंच ही हमने चौड़ाई में लेना है, यानी ओपन करने के बाद ये बारह इंच रहेगा। इस तरह से हमने देखिए मोरी कट कर ली है। तो ये हमारी शलवार के पाँचों की लंबाई है बत्तीस इंच और जो पाँचों की चौड़ाई है वो है छः इंच। तो इस तरह से ये हमारे शलवार के पाँचे कट हो गए हैं। अब इसमें से ये बचा हुआ फैब्रिक से हम बेल्ट कट करेंगे। तो देखिए बेल्ट की जो लंबाई है वो मैं साढ़े आठ इंच ले रही हूँ। आप इसमें आधा इंच बढ़ा भी सकते हैं, यानी नौ इंच भी रख सकते हैं। तो दो इंच का हमारा नेफा फोल्ड हो जाएगा और एक इंच हमारा शलवार से अटैच हो जाएगा, जो कि छः इंच पर हमारी बेल्ट रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से मैंने साढ़े आठ इंच लिया है। अगर आप चाहते हैं आधा इंच बढ़ाना तो आप बढ़ा सकते हैं। इसके बाद बेल्ट की गोलाई के लिए देखिए अपने हिप का हाफ करेंगे। तो मैं यहाँ पर फोर्टी हिप के लिए बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने बीस इंच पर मार्क किया। इसके बाद आगे की तरफ हमने पाँच इंच मार्क करना है, यानी पाँच इंच एक्स्ट्रा लेना है सभी साइज़ में। सो मैंने टोटल पच्चीस इंच की लंबाई पर मार्क किया। अब इसको कट कर लेंगे। अब यहाँ से भी हमने कट कर लेना है और बंद वाली साइड से भी कट कर देना है। तो ये हमारी बेल्ट कट हो गई है। इसके बाद हमने इसको एक बार और फोल्ड करना है ऐसे करके।
अब देखिए ऊपर से जो है हमारा दो इंच नेफे में फोल्ड हो जाएगा। सो जहाँ से फोल्ड होगा ये बिल्कुल सीधा रहेगा, लेकिन जहाँ से हमारी प्लेट्स आएंगी यहाँ से मैं ऊपर की तरफ एक इंच मार्क कर रही हूँ और इस मार्क को हमने इस तरह से तिरछा करके मिला देना है। सो ये जो मार्क है हमने सेंटर के नॉचेस भी लगा लिए हैं यहाँ पर। अब ये जो हमने तिरछा मार्क किया है इसको कट कर लेंगे सेंटर के नॉचेस तक। सो ये वाला जो कट है ये हमारा फ्रंट में आएगा नीचे की तरफ जहाँ से हमारी प्लेट्स अटैच होंगी, और ये ऊपर वाली साइड है सीधी, यहाँ पर नेफा फोल्ड होगा। अब देखिए बेल्ट स्टिच करने के लिए कुछ इस तरह से हमने कपड़े की सीधी साइड अंदर कर लेनी है और रॉन्ग साइड बाहर की तरफ। अब यहाँ से आधा इंच का दबाव लेकर हमने दोनों साइड से इसको सिलाई लगा देनी है यहाँ से। इसके बाद देखिए ये वाली जो साइड है ये हमारे आगे की तरफ यानी फ्रंट वाली साइड रहेगी। ऊपर से हमने नेफा इसका ओपन रखना है इस साइड से। सो यहाँ से नेफा ओपन रहेगा और ये बैक वाली साइड है, यहाँ पर हमने सिलाई पूरी लगा देनी है। सो ये वाली जो साइड है ये हमारी बैक की तरफ आएगी, तो इसको हमने पूरा स्टिच कर देना है। इसके बाद कलियां कट करने के लिए कपड़ा किस तरह से लेना है वो देख लेते हैं। तो हमारे पाँचों की जितनी भी लेंथ थी उसको देख लेंगे। तो हमारे पाँचों की जो लेंथ थी वो बत्तीस इंच थी, ये देखिए। तो जितनी भी हमारे पाँचों की लेंथ है उसके हिसाब से हमने मार्क कर लिया है। और उसके बाद आगे की तरफ हम दस इंच और ऐड करेंगे क्रॉच लेंथ के लिए, यानी जितने भी आपके पाँचों की लेंथ आई है उसके बाद क्रॉच की लंबाई ऐड कर लेनी है। तो क्रॉच की लंबाई आपकी नौ, दस, ग्यारह कुछ भी आ सकती है। सो मैं यहाँ पर पंद्रह इंच का क्रॉच रेडी रखूँगी, इसलिए मैं दस इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। सो जितने भी हमारे पाँचों की लंबाई है उसमें हमने अपने क्रॉच की लंबाई ऐड कर लेनी है। अब जितना भी आएगा उतना ले लेंगे। तो मेरे मेजरमेंट के हिसाब से ये बयालीस इंच आया है। अब बयालीस इंच कपड़े को हमने डबल कर लेना है ऐसे करके। इसके बाद यहाँ से हमने इसको कट कर लेना है। ये देख सकते हैं आप बयालीस इंच की लंबाई पर हमने कपड़े को डबल फोल्ड करके रखा है। मेरी साइड कपड़े की किनारे वाली साइड है यानी लंबाई वाली साइड है। सो गाइज़ मेरे मेजरमेंट के हिसाब से कली की लंबाई जो है क्रॉच के साथ बयालीस इंच आई है। आपका जो भी मेजरमेंट होगा उसके हिसाब से ये लंबाई कम या ज़्यादा हो सकती है। इसके बाद हमने कली की लंबाई लेनी है। तो मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। देखिए हमारे पाँचों की जो लंबाई थी वो मार्क करना है, यानी बत्तीस इंच लेंथ जो है हमारे पाँचों की है, तो बिल्कुल इसके बराबर ही हमने मार्क किया है। इसके बाद आगे की तरफ जो है हमने यहाँ से तीन इंच पर मार्क करना है। ये हमारी जो कली की नैरो वाली साइड होती है मोरी की तरफ आएगी, तो यहाँ पर हमने तीन इंच ले लिया है।
ये देख सकते हैं आप, आगे की तरफ हमने तीन इंच बढ़ाकर मार्क किया। अब ये वाली जो साइड है दस इंच, ये हमारे क्रॉच की लंबाई रहेगी इस तरह से। इसके बाद दूसरी वाली साइड में यानी इसके अपोजिट में जाकर हमने दूसरी कली का मार्क करना है। तो उस कॉर्नर से हमारी कली आई थी, तो अब हमने इस कॉर्नर से कली की लंबाई लेनी है। तो यहाँ पर कली की जो लंबाई है वो हमारी बत्तीस इंच है, तो हमने बत्तीस इंच पर मार्क किया। उसके बाद इस मार्क से आगे की तरफ हमने तीन इंच पर मार्क किया और ये रहा हमारा क्रॉच जो कि दूसरे कॉर्नर पर आया है। सो दोनों जो क्रॉच हैं वो एक दूसरे के अपोजिट आएंगे, ये देख सकते हैं आप इस तरह से। इसके बाद हमने इस वाले पॉइंट पर इंच टेप रखना है और सामने वाले इसी पॉइंट पर मिला देना है। ऐसे करके ये देख सकते हैं तीन इंच हमारा जहाँ ख़त्म हो रहा है यहाँ पर हमने इंच टेप रखा और बिल्कुल इसी तरह से दूसरी साइड में इंच टेप रखकर इसको मार्क कर देना है। सो इस तरह से हमने यहाँ पर ये मार्किंग कर दी है। अब इस मार्किंग पर हमने कट करना है। तो पहले सीधा तीन इंच कट करेंगे, उसके बाद ये तिरछा कट करेंगे यहाँ तक और यहाँ से भी हमने तीन इंच कट कर देना है। तो लीजिए ये हमारी कलियाँ कट हो गई हैं। अब ये दो कलियाँ हमारी जॉइंट है तो इनको भी कट करके अलग कर देंगे। सो ऐसे करके हमारी ये चार कलियाँ कट हो चुकी हैं। अब इन दोनों को हमने इस तरह से एक दूसरे के ऊपर रखना है ऐसे करके। इसके बाद हमने मोरी लेनी है, यानी जो पाँचे हमने कट किए थे वो रखने हैं इसके बराबर में। सो आधा इंच इसके ऊपर मैंने चढ़ा कर रखे हैं। अब मोरी की सेंटर वाली साइड से नीचे की तरफ हमने एक इंच मार्क करना है। ये मार्क सभी साइज़ में एक इंच ही आएगा। तो नीचे की तरफ हमने पायचे की क्रीज बनाने के लिए मार्किंग कर रहे हैं ताकि हमारा पायचा जो है आगे की तरफ से खड़ा रहे। अब इन दोनों पॉइंट को हमने इस तरह से मिला देना है। एक इंच को हमने यहाँ किनारे पर लाकर मिलाना है और मार्किंग कर देनी है। तो तो देखिए इस तरह से हमारी जो शलवार है वो छोटी भी नहीं होगी और शलवार की जो नीचे से गिदड़ी होती है वो भी लंबी हो जाएगी, यानी जहाँ पर सर्कल बनते हैं वो भी बड़ी हो जाएगी। इसके बाद मैं शलवार में मयानी लगा रही हूँ। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बट जब भी मैं किसी भी शलवार में मयानी लगाती हूँ तो एक जो कमेंट है वो कॉमन रहता है कि आपने मयानी क्यों लगाई। तो देखिए जिन क्लाइंट्स को भी मयानी लगवानी होती है मैं उनकी शलवार में मयानी ज़रूर लगाती हूँ, और अगर मैं किसी शलवार में मयानी लगाना नहीं दिखाती तो उसमें ये कमेंट आते हैं कि आपने मयानी क्यों नहीं लगाई। सो मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देती हूँ, आप चाहें तो ये मयानी लगा सकते हैं, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो क्रॉच की लेंथ के हिसाब से हमने कपड़े की लंबाई को डबल फोल्ड करके लिया है। इसके बाद नीचे से हमने तीन इंच की चौड़ाई ली है। अब यहाँ से आधा इंच की अंदर की तरफ गोलाई देते हुए इसको कट कर लेंगे और उसके बाद हमने इसको इस तरह से तिरछा कट कर लेना है। तो मयानी की जो लंबाई है वो हमारे क्रॉच की लंबाई से एक इंच कम आएगी। ये देखिए इस तरह से मयानी को हमने कट कर लिया है।
और मयानी की जो लेंथ है वो क्रॉच से एक इंच कम है, यानी यहाँ पर अभी ये साढ़े नौ इंच है और नीचे से ये साढ़े छः इंच है। सो गाइस, मयानी आप स्किप भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इस तरह से लगा भी सकते हैं। अब देखिए इसको स्टिच कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो इसमें से दो कली मैं हटा देती हूँ दूसरी साइड के लिए और ये हमारी दो कलियाँ हैं। इसके बाद एक पौचा हम इसमें से निकाल देंगे। अब इन तीनों को एक दूसरे के साथ स्टिच करना है। तो जो हमारा शलवार का पायचा है वो सेंटर में आएगा और इस साइड में कली आएगी एंड इसी तरह से दूसरी साइड में कली आ जाएगी। अब इन दोनों को यहाँ से आधा इंच का दबाव लेकर सिल देना है। इसके बाद इसी पार्ट में मैं मयानी लगाऊंगी, यानी दोनों मयानी हमारी एक ही पार्ट में आएंगी। तो मयानी को इस तरह से रखकर हमने सिलाई कर देनी है और इसी तरह से हम अपने दूसरे वाले साइड में इस क्रॉच में भी मयानी लगाएंगे। सो ध्यान रहे मयानी को हम एक ही पार्ट में लगा देंगे ऐसे करके। तो कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं कली पाँचों को हमने एक दूसरे के साथ स्टिच कर लिया है और इसी पार्ट में हमने ये दोनों मयानी लगा दी हैं। इसके बाद हमने इसका दूसरा वाला पार्ट भी ऐसे ही करके तैयार कर लिया है, जिसमें ये दो कलियां हमने पाइचे के साथ अटैच कर ली हैं। ये देखिए इस तरह से। अब इनकी सीधी साइड को अंदर रखना है और उल्टी साइड बाहर की तरफ। उसके बाद ये दूसरा क्रॉच भी हम इस तरफ मयानी के साथ सिल देंगे और इसी तरह से हम दूसरी वाला साइड जो क्रॉच है ये मयानी के साथ स्टिच कर देंगे। अगर आप मयानी नहीं लगा रहे हैं तो आप सीधा डायरेक्ट क्रॉच स्टिच कर दीजिए। तो लीजिए मयानी लगाने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगी। तो देखिए कम अरस के साथ ये काफ़ी ज़्यादा घूम हमारे शलवार के बनेंगे। अब इसको स्टिच करने के लिए हमने बेल्ट को इतना रेडी कर लिया है, दोनों साइड से सिलाई लगा ली। उसके बाद इसका नेफा फोल्ड कर लिया। नेफा हमने सीधी साइड में फोल्ड किया है, ये बैक वाली साइड है और ये हमारी फ्रंट वाली साइड है। तो फ्रंट वाली जो साइड है यहीं पर हमने नेफा ओपन रखा है। सो गाइस, फ्रंट वाली जो साइड है वो हमने एक इंच कम की थी, ये देख सकते हैं। बैक साइड हमारी साढ़े छः इंच है, सिलने के बाद छः इंच हो जाएगी। और जो हमारी फ्रंट वाली साइड है वो साढ़े पाँच इंच है, सिलने के बाद ये पाँच इंच रह जाएगी, यानी फ्रंट से जो बेल्ट है वो एक इंच कम रहेगी। सो गाइज़, बेल्ट को आगे से हमने एक इंच इसीलिए कम किया ताकि जो हमारी शलवार है वो आगे से बिल्कुल खड़ी रहे, लटके नहीं, और बैक साइड से हमारी शलवार नीचे की तरफ लटके। अब चलिए देख लेते हैं प्लेट्स को हमने बेल्ट के साथ किस तरह से अटैच करना है। तो सबसे पहले हम बैक साइड में प्लेट्स डालेंगे। ये हमारी बैक साइड है और ये हमारे साइड के जो नॉचेस लगाए थे यहाँ पर मैं मार्क कर रही हूँ। सो गाइस, बैक साइड में प्लेट्स डालने के लिए हम कोई सा भी क्रॉच ले लेंगे इस तरह से, और उसके बाद हमने इसमें दो प्लेट्स डालनी हैं।
सो दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ पर मैं दो इंच गहरी प्लेट्स डालूंगी। सो बैक साइड में सिर्फ दो प्लेट्स आएंगे, इससे ज़्यादा डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हमने सिलाई लगाकर ये दोनों प्लेट्स बना लेनी है। तो कुछ इस तरह से ये दोनों प्लेट्स मैंने बैक साइड में डाली हैं, ये देख सकते हैं आप। सो गाइज़ इतना आप समझ गए होंगे, बैक साइड में सिर्फ हम दो प्लेट्स डालेंगे ऐसे करके, बाकी जितना भी हमारा घेर है वो फ्रंट में आएगा, यानी इन सब की प्लेट्स आगे की तरफ बनेंगी। तो बेल्ट को मैंने इस तरह से रख लिया है। आप देखिए सेंटर से इस तरफ हम कम से कम सात और ज़्यादा से ज़्यादा नौ, बस इस दूरी में हमने फ्रंट में प्लेट डाली है। नौ से हम आगे नहीं बढ़ेंगे, अदरवाइज़ हमारे जो प्लेट्स हैं पीछे के घेर हैं वो प्रॉपर नहीं आ पाएंगे। सो बस मैं यहाँ पर नौ इंच पर दोनों साइड में मार्क कर रही हूँ। तो यहाँ पर आप कम से कम सात, ज़्यादा से ज़्यादा नौ इंच, टोटल जो है वो अट्ठारह इंच की दूरी पर हमारी प्लेट्स आएंगी फ्रंट में। अगर हम साइड के सेंटर या फिर प्लेट्स पीछे तक लेके जाएंगे तो जो हमारी शलवार है वो आगे से घूमी घूमी हो जाएगी, खड़ी नहीं आएगी और पीछे के जो घूम है वो टांगों के बीच में आएंगे। तो आप समझ गए होंगे फ्रंट में हम कम से कम सात, ज़्यादा से ज़्यादा नौ एक साइड में, टोटल अट्ठारह इंच। अब यहाँ से हमने क्रॉच से मिलाकर रखना है और प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स की जो गहराई रहेगी वो सभी की मैं तीन इंच रखूँगी। अगर आपके कपड़े का अरज ज़्यादा है तो प्लेट्स की गहराई साढ़े तीन से चार इंच भी आ सकती है और अरज कम है तो ढाई इंच भी आ सकती है। तो यहाँ से देखिए पौन इंच का गैप लेते हुए हम फिर से दूसरी प्लेट डालेंगे जिसकी गहराई तीन इंच ही रहेगी। सो ऐसे करके हम सारी प्लेट्स डालते जाएंगे। उसके बाद ही हमारे पायचे का जो सेंटर है ये वाला, जहाँ पर हमने एक इंच गहरा कट लगाया है, तो ये जो पॉइंट है इस पर हमने एक प्लेट बनानी है ऐसे करके। सो ये जो प्लेट हम बनाएंगे इसी से हमारी जो पायचे की क्रीज़ है वो बनेगी। तो इसको बिल्कुल ध्यान से इस तरह से बनानी है, बाकी आगे की भी हमने प्लेट्स इस तरह से बना लेनी है। तो मैं इससे पहली वाली पटियाला शलवार की वीडियो में प्लेट्स को डालने का तरीका मशीन पर बता चुकी हूँ, तो आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। हालांकि यहाँ पर मैंने आपको समझा दिया है, इस साइड से ये प्लेट्स नौ इंच है और इस साइड से भी ये सारी प्लेट्स नौ इंच है, यानी टोटल अट्ठारह इंच की दूरी पर फ्रंट से ये प्लेट्स आई हैं। और अब देखिए जो हमारी क्रीज़ बनती है मोरी की वो किस तरह से बनती है। ये हमारा मोरी है जिसका हमने इस तरह से हाफ किया है, ये देखिए ऐसे करके ये सेंटर है। तो ये जो सेंटर है इसी पॉइंट पर हमने प्लेट्स ऐसे करके बनानी है यहाँ पर। तो इस सेंटर का जो हमने कट यानी मार्क किया था उसी के ऊपर एक प्लेट बनाई और सेम इसी तरह से हमने दूसरी साइड भी बनाई। इससे जब हम आयरन करेंगे तो हमारी प्लेट खुद ब खुद बनी रहेगी, बस हम आयरन कर देंगे इसके ऊपर और जो मोरी है पहनने के बाद बिल्कुल सीधी खड़ी रहेगी। इसके बाद हमने जो प्लेट्स और बेल्ट को अटैच किया है, अंदर वाले दबाव को यहाँ पर मैं इंटरलॉक कर लूँगी। उसके बाद इसके ऊपर एक पैर का दबाव लेकर सिलाई लगा दूँगी। अब हमने इसकी मोरी तैयार करनी है, तो यहाँ पर जो मोरी है उसी के हिसाब से हमने कैनवास या फिर फोम शीट लेनी है। जितनी भी लंबाई आपकी मोरी की रहेगी उसके अकॉर्डिंग मोरी आ जाएगी। तो मैं छः इंच पर मोरी की फिटिंग लगा दूंगी। इसके बाद मोरी की चौड़ाई आपकी कुछ भी हो सकती है, आप दो से तीन इंच तक मोरी की चौड़ाई ले सकते हैं। हालांकि आप तीन इंच से थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। मैं तीन इंच चौड़ी इस पर सिंपल इस तरह से मोरी बना लूँगी। तो मोरी बनाने के बाद मैंने अंदर वाली सिलाई कर ली है और मोरी की जो नीचे से चौड़ाई है वो मैंने छः इंच ली है, ऊपर से साढ़े सात इंच ली है, यानी डेढ़ इंच के क्रॉस पर जब हम इस तरह से ये मोरी स्टिच करेंगे तो इसकी जो शेप है वो परफेक्ट आएगी। अब देखिए इसके ऊपर मैंने आयरन कर ली है और ये देख सकते हैं आप आयरन के साथ जो हमारी प्लेट है वो परफेक्ट बनी है। सो गाइज़ इस वीडियो में मैंने प्लेट्स बनाना और मोरी बनाकर अंदर वाली सिलाई लगाना ये पार्ट मैंने स्किप कर दिया क्योंकि अपनी पिछली वीडियो में मैं बता चुकी हूँ। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ और एंड स्क्रीन में भी आप देख लेना। तो वहाँ से आप इस शलवार में प्लेट्स मशीन पर किस तरह से डालनी है, मोरी की जो फिटिंग है वो किस तरह से लगानी है वो देख सकते हैं। सो गाइस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching this video.